साथियों, आज हम आपको मकाऊ के बारे में बताने जा रहे हैं। मकाऊ चीन का एक विशेष प्रशासनिक क्षेत्र है और यह चीन के दो विशेष प्रशासनिक क्षेत्र में से एक है। मकाऊ पर्ल नदी डेल्टा की पश्चिमी ओर स्थित है। इसकी सीमाएँ गुआंगडोंग प्रांत से उत्तर में मिलती हैं और दक्षिण और पूर्व में दक्षिण चीन सागर है। साथियों, मकाऊ चीन का पहला और अंतिम यूरोपीय उपनिवेश है। पुर्तगाली व्यापारी सबसे पहले यहाँ 16वीं शताब्दी में आकर बसे और तब से लेकर 20 दिसंबर 1999 तक जब इसे चीन को हस्तांतरित किया गया, मकाऊ का प्रशासन पुर्तगालियों के अधीन रहा। एक चीनी पुर्तगाली संयुक्त घोषणा के अनुसार हस्तांतरण के 50 साल बाद तक यानी कम से कम दो हज़ार उनचास तक मकाऊ को एक उच्च स्तर की स्वायत्तता प्राप्त रहेगी। एक देश दो प्रणाली व्यवस्था के अंतर्गत मकाऊ की रक्षा और विदेश संबंधों का उत्तरदायित्व चीन का होगा, जबकि मकाऊ अपना विधि तंत्र, पुलिस बल, आर्थिक तंत्र, सीमा शुल्क नीति, आप्रवासन नीति पर नियंत्रण करने के साथ विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय संगठनों और घटनाओं में अपना प्रतिनिधि स्वतंत्र रूप से भेजे। मकाऊ के प्रमुख उद्योगों में वस्त्र, इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण और खिलौने और पर्यटन शामिल है। यह सब मिलकर इसे विश्व के सबसे धनी शहरों में से एक बनाते हैं। यहाँ व्यापक श्रेणी के होटल, रिजॉर्ट, स्टेडियम, रेस्तरां और जुआघर हैं। विशेष प्रशासनिक क्षेत्र के रूप में मकाऊ की खुद की कानून व्यवस्था, टेलीफोन कोड, पुलिस बल होने के साथ अपनी मुद्रा भी है। साथियों, यहाँ पर मुख्य रूप से चाइनीज और पुर्तगाली भाषा बोली जाती है। यहाँ की करेंसी को पताका कहा जाता है। नौ भारतीय रुपया बराबर एक मकाऊ पताका होता है। दोस्तों, यहाँ की जनसंख्या 2018 के मुताबिक लगभग छह लाख पैंतीस हजार है। साथियों, मकाऊ मुख्य भूमि के अलावा ताइपा, कोलोने और कोताई द्वीप मकाऊ का हिस्सा है। दोस्तों, मकाऊ का कुल सारा क्षेत्र 33 किलोमीटर है। साथियों, मकाऊ को मिनी लास वेगास भी कहा जाता है। दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया कि मकाऊ में मुख्य व्यापार पर्यटन है। मकाऊ में जुआ कानूनी है और जुआ इस देश का आय का मुख्य जरिया है। दोस्तों, मौज मस्ती और जुआ के शौकीनों के लिए यह देश बहुत लोकप्रिय है। यहाँ के कसिनो यानी जुआघर 24 घंटे जुआरियों से खचाखच भरे रहते हैं। साथियों, यहाँ कई अंतर्राष्ट्रीय स्तर के बड़े बड़े होटल, रिजॉर्ट और कसिनो हैं। साथियों, मकाऊ का कोटाई स्ट्रिप जुआ की दुनिया में बहुत चर्चित कंपनी द्वारा सजाया गया है। यहाँ पर कई सुंदर कसिनो, होटल, रिजॉर्ट है जिनमें मुख्य नाम है Venetian casino resort, city of dream Macau, the Sand Macau, grand Lisboa Macau, Wynn Macau इत्यादि शामिल है।
Macau tower convention and entertainment centre Macau tower के रूप में भी जाना जाता है। यह एक टावर है। दुनिया में सबसे ऊँचे स्काई टावरों में से यह भी एक है। इसका टॉप फ्लोर 223 मीटर पर स्थित है। यहाँ से रात के समय देखने पर मकाऊ बहुत सुंदर देखने लायक होता है। नियॉन लाइटों से जगमगाता मकाऊ बहुत खूबसूरत दिखता है। दोस्तों, मकाऊ की गलियों और सड़कों पर घूमने के बाद आपको यूरोप के खूबसूरत और व्यवस्थित सिस्टम से कम नहीं लगेगा। रात के समय यह शहर देखने लायक होता है और लास वेगास अमेरिका जैसा दिखता है। साथियों, मकाऊ में प्रोस्टिट्यूशन लीगल है। यही वजह है कि यहाँ पर वयस्कों के मनोरंजन के लिए अनेक प्रकार के strip club, youth club, pub, sauna, वयस्क मसाज पार्लर यहाँ पर मौजूद है और मकाऊ के रंगीन स्वभाव का जीता जागता उदाहरण है। इसमें प्रमुख है डार्लिंग वन सुना, बिग बास सुना, फैमिलिया नोब्रे, एट तीन सुना, डार्लिंग टू सुना, गोल्डन सुना, Divino gentleman club, playmate strip club, Tantra Macau, live adults show यहाँ के प्रमुख वयस्क मनोरंजन केंद्र है। साथियों, सेंट पाल गिरजाघर का खंडहर जो कि यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर की सूची में शामिल है, पर्यटकों के आकर्षण का केंद्र है। साथियों, इस कैथोलिक चर्च का निर्माण सन 1640 में हुआ था। 26 जनवरी 1835 में यह खूबसूरत चर्च तूफान के दौरान आग से जलकर बर्बाद हो गया था, जिसके खंडहर आज भी मौजूद है। साथियों, मकाऊ के मुख्य आकर्षण में से एक है the house of dancing water. यह पानी पर आधारित स्टेज शो है। साथियों, इस शो में हजारों टन पानी का उपयोग होता है। ये शो दर्शकों को मुग्ध कर देता है। साथियों के वेनेशियन कसिनो रिजॉर्ट में स्थित शॉपिंग मॉल में वेनिस इटली के तर्ज पर बनाया गया केनाल है, जो आपको वेनिस इटली का आभास कराती है। दोस्तों, इस केनाल में आप वेनिस जैसी गोंडोला राइड का मजा भी ले सकते हैं। दोस्तों, वेनेशियन मॉल में स्थित भारतीय रेस्टोरेंट में भारतीय भोजन का आनंद भी ले सकते हैं। साथियों, मकाऊ के खान पान में चाइनीज और पुर्तगाली स्वाद का मिला जुला रूप है। यहाँ के कुछ स्वादिष्ट व्यंजनों में egg tart, African peri peri chicken, sea food stew, पुर्तगाली fry rice, garlic prawns, spicy charcoal chicken और इसके अलावा बीफ और सुअर के गोश्त से बने भोजन मशहूर है। साथियों, अप्रैल से अक्टूबर तक मकाऊ में बरसात का समय होता है। मई सबसे तेज और जुलाई से सितंबर टाइफून सीजन है। शरद ऋतु और सर्दियां विशेष रूप से मध्य अक्टूबर से दिसंबर तक रहती है। साथियों, मकाऊ भारतीय पर्यटकों को वीज़ा फ्री एंट्री की सुविधा प्रदान करता है। दोस्तों, भारत से मकाऊ पहुंचने के लिए सबसे पहले हांगकांग पहुंचकर air condition high speed ferry द्वारा एक घंटे में यहां पहुंचा जा सकता है। साथियों, उक्त ferry terminal Hong Kong international airport से कनेक्ट है। साथियों, आप सभी को यह वीडियो देखने के लिए YouTube rider channel की तरफ से बहुत बहुत शुक्रिया।